कर्नाटक के मांड्या में हनुमान ध्वज फहराने का मामला गर्माता जा रहा है। इस घटना को लेकर जिला प्रशासन भी सतर्क हो गया है। प्रशासन ने मांड्या के केरागोडू गांव में सुरक्षा बढ़ा दी है। समाचार एजेंसी एएनआई के अनुसार कर्नाटक के मांड्या जिले के केरागोडू गांव में 108 फुट ऊंचे हनुमान ध्वज को ग्राम पंचायत बोर्ड की जमीन पर लगा दिया गया था। नागपुर पुलिस ने आरएसएस मुख्यालय को नो ड्रोन क्षेत्र घोषित कर दिया है। नागपुर पुलिस ने संभावित खतरे का हवाला देते हुए 28 मार्च तक आरएसएस मुख्यालय को नो ड्रोन क्षेत्र घोषित किया है। इसके साथ ही पुलिस ने परिसर की तस्वीर लेने और वीडियो बनाने पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। बता दें कि आरएसएस का मुख्यालय महाराष्ट्र के नागपुर के महल क्षेत्र में स्थित है। बीएचयू के प्राचीन इतिहास विभाग के प्रोफेसर और पुरातत्वविद अशोक कुमार सिंह ने बताया कि जीपीआर सर्वे के मुताबिक मंदिर का इतिहास गुप्त काल 240 ईस्वी से 550 ईस्वी का हो सकता है। पुरातत्वशास्त्र में माना जाता है कि कहीं पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं तो उसके प्रत्येक एक मीटर नीचे जाने पर पूरी शताब्दी बदलती जाती है। सप्ताह के पहले दिन दिल्ली के कई क्षेत्रों में लोगों को पानी की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। दिल्ली जल बोर्ड की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार दिल्ली मेट्रो रेल निगम द्वारा पानी की लाइन को आपस में जोड़ने के कारण सोमवार व मंगलवार को राजधानी के कई इलाकों में पानी की आपूर्ति प्रभावित होगी। जमीन के बदले नौकरी मामले में आज ईडी राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख व बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव से पूछताछ कर सकती है। बिहार में सियासी हलचल के बीच लालू यादव से ईडी की पूछताछ पर सबकी निगाहें टिकी हुई है। इसी सिलसिले में 30 जनवरी को तेजस्वी से पूछताछ होगी। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।